Hare Krishna, Radhe Radhe. Welcome back to happy life with Kanha ji, जिसकी आज की वीडियो में आप हैं शिवानी के साथ। आज Happy Life With Kanha ji की वीडियो में हम एक बहुत ही इम्पोर्टेंट बात पर चर्चा करेंगे। जैसा कि आप जानते हैं, कामिका एकादशी का व्रत 24 जुलाई यानी रविवार के दिन रखा जाएगा और अगले दिन यानी सोमवार को उसका पारण किया जाएगा। एकादशी व्रत का पारण बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण माना जाता है। जितना महत्वपूर्ण एकादशी का व्रत होता है, उतना ही महत्वपूर्ण एकादशी व्रत का पारण होता है। अगर एकादशी व्रत का पारण सही से ना करें तो एकादशी व्रत पूर्ण नहीं माना जाता। इस दिन श्रावण का सोमवार है और अधिकतर भक्तों का सावन के सोमवार का व्रत है। तो ऐसे में समस्या है कि हम पारण कैसे करेंगे, क्योंकि एकादशी व्रत का पारण अन्न खाकर, भुने चने खाकर किया जाता है। तो ऐसे में अगर हम भुने चने के साथ पारण करते हैं तो हमारा सोमवार का व्रत नहीं लगेगा, क्योंकि हमें सोमवार के व्रत में सुबह से अन्न नहीं खाना है, तो कैसे पारण करें? तो देखिए, इसके लिए आपके पास दो तरीके हैं। पहला तरीका, आप अगर घर पर लड्डू गोपाल जी की सेवा करते हैं तो आप उनका चरणामृत बना लीजिए। चरणामृत बनाकर उस चरणामृत के साथ तुलसी दल लेकर आप पारण कीजिए और भगवान विष्णु से प्रार्थना कीजिए कि भगवान, आप सब जानते हैं, आप सब कुछ जानने वाले हैं, आपको पता है कि आज मेरा श्रावण के सोमवार का व्रत है और मैं अन्न खाकर पारण नहीं कर सकती। आप इसी को मेरा पारण स्वीकार करें और आपकी कृपा से मेरा यह एकादशी का व्रत पूर्ण हो। अगर आप लड्डू गोपाल जी की सेवा नहीं कर रहे हैं तो भगवान विष्णु के चरणामृत के साथ भी आप व्रत खोल सकते हैं। अगर आपके पास चरणामृत उपलब्ध नहीं है तो आप गंगा जल के साथ तुलसी दल लेकर भी एकादशी व्रत का पारण कर सकते हैं। तो ये तो हुई एक विधि। अब यहाँ पर कुछ भक्त ऐसे हैं जो बिना अन्न खाए एकादशी व्रत को पूर्ण नहीं मानते। उनका मानना है कि जब तक हमने अन्न ग्रहण नहीं किया हमारा एकादशी व्रत पूर्ण नहीं हुआ। और एकादशी का पारण एक निश्चित समय में करना होता है, सुबह का समय होता है, एक निश्चित समय होता है, तो उसी में हमें पारण करना है, तो उसी के अंदर हमें अन्न भी ग्रहण करना है। तो इसके लिए आपके पास दूसरा तरीका है कि आप चरणामृत लेंगे, भगवान विष्णु का या लड्डू गोपाल जी का या गंगा जल लेंगे और उसके साथ में एक चावल का दाना, सिर्फ एक सिंगल चावल का कच्चा दाना आप उस जल के साथ निगल लेंगे। अगर आप एक जल के एक चावल का दाना जल के साथ निगलते हैं तो इसका दोष नहीं लगता है आपके दूसरे व्रत में और आपका एकादशी का व्रत भी पूर्ण हो जाता है। इसके बाद आपको भगवान विष्णु से इसी तरह से प्रार्थना करनी है कि हे भगवान, आप सब कुछ जानने वाले हैं, आपको पता है मेरे सावन के सोमवार का व्रत है और मैं इससे ज़्यादा अन्न ग्रहण नहीं कर सकती, तो आप इसी को मेरा पारण स्वीकार करें और मेरा व्रत आपकी कृपा से पूर्ण हो। इसी के साथ साथ आपको भगवान शिव से भी क्षमा प्रार्थना करनी चाहिए कि मुझे एक चावल का दाना ग्रहण करना पड़ा क्योंकि मुझे एकादशी व्रत पूर्ण करना था, एकादशी व्रत का पारण करना था।
भगवान, आप जानने वाले हैं कि एकादशी व्रत का पारण बिना अन्न खाए नहीं होता और एकादशी व्रत मेरा अपूर्ण रह जाता, इसीलिए मैंने ये एक चावल का दाना ग्रहण किया है। आप मुझे क्षमा करें। और जो सोमवार का व्रत मैंने आपकी प्रसन्नता के लिए रखा है, आप उससे प्रसन्न हो और मेरी भूल को क्षमा करें। इस तरह की प्रार्थना आपको करनी है और इससे आपका एकादशी का पारण भी हो जाएगा और सोमवार का व्रत भी आपका चलता रहेगा, आपका सोमवार का व्रत भी नहीं टूटेगा। आज की वीडियो में बस इतना ही। हरे कृष्णा, राधे राधे।